हेलो स्टूडेंट्स, मैं विशाल गुप्ता आपका टीचर। आज मैं आपको class 11 subject accountancy chapter bankreconciliationstatement from the book of dk goel से क्वेश्चन नंबर 13 एंड 14 कराने जा रहा हूँ। स्टूडेंट्स, इसके पिछले 12 क्वेश्चन मैं अपनी वीडियोस में अपलोड कर चुका हूँ। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, शेयर और लाइक करना ना भूलें, ठीक है जी। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं बीआरएस का ये थर्टीन क्वेश्चन। तो मैंने ये लिख लिया है बीआरएस, यहाँ लिखूंगा पर्टिकुलर्स प्लस और ये माइनस, ठीक है जी। चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं question number 13, prepare a bankreconciliationstatement from the following particulars on 31 March 2014। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे डेट लिखूंगा 31 दिसंबर 2014, ठीक है जी। I had a overdraft of 750 as shown by my passbook. तो ओवरड्राफ्ट सिंपल बात है जी, ये ओवरड्राफ्ट है एज पर पासबुक, ठीक है जी। कितने का है? 750 रुपये का। चलो आगे बढ़ते हैं जी। उसके बाद वो कह रहा है I issued a cheque, uh, cheques for rupees ढाई सौ, आउट ऑफ विच दो सौ were worth only seem to have presented for payment. तो इसका मतलब 50 रुपये के बाकी चेक तो प्रेजेंट नहीं हुए ना। तो यहाँ पे मैं लिखूंगा cheques issued but not presented. तो ये कितना आ गया था, 250 माइनस 200 करके ये 50 रुपये यहाँ से लेस कर देंगे, क्योंकि हमारे कैश बुक में तो लेस किए हुए हैं। उसके बाद cheques amounting to rupees hundred had been paid in by me thirty December but only 75 has been credited in the passbook. तो यहाँ पे लिखेंगे cheques deposited but not collected, but not collected. और वो कितने के हैं स्टूडेंट्स? वो 100 के थे और 75 ही अभी आए हैं हमारे खाते में, बैंक में, तो 25 नहीं आए, तो ऐड बैक कर लो क्योंकि कैश बुक हमने ऐड किए हुए हैं। Uh, I also find that a cheque of rupees 10 which I had debit in the bank account in my passbook but omitted to be bank, लेकिन बैंक डालना मैं भूल गया, ठीक है। तो यहाँ भी हमें पासबुक में ऐड ही करना पड़ेगा, cheque debited in cash book but omitted to be banked. कितने का है? 10 रुपए का, ठीक है जी। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। फोर्थ इसकी क्या वो स्टेटमेंट कह रहा है, अ, there was a debit of, there is a debit of 25 in my bank passbook for interest. तो ये तो ओवरड्राफ्ट का इंटरेस्ट है, तो इंटरेस्ट ऑन ओवरड्राफ्ट, ओवरड्राफ्ट कितने का है बेटे?
पच्चीस रुपये का। Entry of thirty of a payment by a customer direct into the bank appears in the passbook. तो डायरेक्ट डिपॉजिट है ये किसी कस्टमर का। My passbook also shows a credit of साठ to my account for interest on investment directly. तो ये interest on investment directly in bank, पर हमारे पास कैश बुक में नहीं है तो हम इसको लेस करेंगे यहाँ से साठ रुपये का। ठीक है जी, तो चलिए अब इसका बैलेंस कर लेते हैं। पच्चीस पच्चीस पचास और ये साठ रुपये ही आ गया, साढ़े सात सौ, आठ सौ, आठ सौ नब्बे, आठ सौ नब्बे ये आ गया हमारे पास। तो हम यहाँ पे अब लिखेंगे, इसका तो माइनस ही आ रहा है ना, आठ सौ तीस, overdraft as per cash book. ठीक है जी, ये हमारा इसका आंसर है थर्टींथ क्वेश्चन का। ओके स्टूडेंट्स, ये लीजिए एक बार दोबारा क्वेश्चन अच्छी तरह देख लीजिए। ठीक है स्टूडेंट्स, चलिए ओके जी, चलो अब हम करते हैं फोर्टीन्थ क्वेश्चन। तो फोर्टीन्थ क्वेश्चन में भी हमें क्या बनाना है, बी आर एस। यहाँ पे हम लिखेंगे पर्टिकुलर्स, यहाँ आएगा प्लस, यहाँ आएगा माइनस, ये रुपीज़ और ये रुपीज़। सबसे पहले हम बात करेंगे कि फोर्टीन क्वेश्चन में ऑन थर्टी फर्स्ट जनवरी दो हज़ार सतारह, तो इकतीस जीरो एक सत्रह का बनाना है एज ऑन। ठीक है जी, और वो कह रहा है in the passbook of Shri M L Gupta showed a debit balance of इकतालीस हज़ार, इसका मतलब ओवरड्राफ्ट हुआ, तो ओवरड्राफ्ट लिखेंगे, ओवरड्राफ्ट या डेबिट बैलेंस ऑफ या एज पर पासबुक, पासबुक। ठीक है जी, कितना बैलेंस है, पंद्रह हजार छः सौ का। ओके जी, उसके बाद वो क्या कह रहा है कि चेक्स ऑफ रुपीज पंद्रह छः सौ वर ड्रॉन ऑन सताईस जनवरी दो हज़ार सतारह, out of which cheque of rupees ग्यारह हज़ार इन कैश इन इकतीस एक सतारह, पर ग्यारह हज़ार के ही आपके अकाउंट में से अभी कटे हैं। <clears throat> तो फिर हम क्या करेंगे, चेक्स ड्रॉन या issued, cheques drawn but not encashed, और वो कितने के हैं बेटा, पंद्रह छः सौ में से ग्यारह हज़ार माइनस कर दो तो वो क्या आ गया, छियालीस सौ।
Second, a wrong debit of 800 has been given by the bank in the passbook. Wrong debit, तो बैंक ने हमें रॉन्ग डेबिट दिया हुआ है तो हमें भी ये ऐड करना पड़ेगा क्योंकि हम कैश बुक में तो ऐड नहीं है ना, ये लेस नहीं है ना ये। Wrong debit given by bank 800। Third, a cheque of rupees 200, uh, was credited in the passbook but not recorded in the cash book, तो ये फिर हमें लेस करना पड़ेगा। चेक क्रेडिटेड इन पासबुक, वो सीधा बैंक में तो चला गया लेकिन हमारे पास कैश बुक में नहीं है, but not in, not recorded in cash book, कितना 200 का। <clears throat> उसके बाद फोर्थ क्या है, अ चेक ऑफ रुपीज 21,000 वाज डिपॉजिटेड फॉर कलेक्शन, ठीक है, but out of these cheques of rupees 74,000 has been credited in the passbook on fifth January. तो इसका मतलब 7400 का चेक हमारे पास अभी डिपॉजिट नहीं हुआ बैंक में, तो यहाँ लिखेंगे cheque deposited in the bank but not credited. तो यहाँ पे कितने का चेक आया, वो 74 वाला 31/1 तक हमारे खाते में नहीं आया था, जबकि कैश बुक में ऐड है, इसलिए मुझे ऐड करना पड़ेगा पासबुक के बैलेंस में। अ चेक ऑफ रुपीज 1000 वाज रिटर्न डिसऑनर्ड, तो हमारी इसके पास एंट्री नहीं है, तो चेक डिसऑनर्ड वो कितने का आ गया, 1000 रुपये का। ओके जी। Uh, and interest on overdraft and bank charges total बन के बनता है 100 रुपया, were not recorded in the cash book, तो ये भी कर लो। Interest on overdraft and bank charges, बेटा उसने इकट्ठे चार्जेस दिए हैं दोनों, इसलिए हमें अलग-अलग नहीं पता तो हम अलग करेंगे भी नहीं, ठीक है। अ चेक ऑफ रुपीज 500 debited in the cash book omitted to be bank, हमने कैश में तो जमा करा लिया, जमा कर लिया कैश बुक में, लेकिन बैंक में भेजा नहीं है, तो यहाँ पे हमें वही करना पड़ेगा, add cheque debited in cash book but not recorded, recorded नहीं, but not sent to bank, sent to bank, bank भेजा ही नहीं आपने, ठीक है। तो ये कितने का था चेक, 500 का। तो अब इसका हम सबका क्या करेंगे, टोटल कर लेंगे। ये देखो इधर कितना है, तो यहाँ पे हमारे पास जो बैलेंस था स्टूडेंट्स वो था फोर्टी वन थाउजेंड का। कितना बैलेंस था? फोर्टी वन थाउजेंड का। वो मैंने गलती से वो लिख दिया पंद्रह छः सौ, ठीक है जी। फोर्टी वन थाउजेंड का बैलेंस है, forty one thousand, forty six hundred and two hundred. Okay जी, तो ये बन के आ जाएगा हमारे पास पैंतालीस हज़ार आठ सौ। क्या बन गया? पैंतालीस हज़ार आठ सौ। एक्चुअल में ये पंद्रह छः सौ ये थे ना, वो गलती से ये लिखा गया मेरे से यहाँ पे, और इकतालीस हज़ार है ये बैलेंस, तो ठीक है, आप ऊपर से देख ही रहे हो। आठ सौ, चौहत्तर सौ, एक हज़ार, सौ और पाँच सौ, इसका टोटल करेंगे तो ये बन जाएगा नाइन्टी एट हंड्रेड। ठीक है जी, तो ये बन गया आपका पैंतालीस आठ सौ और अठानवे सौ। तो ये आ गया आठ सौ जमा चौहत्तर सौ जमा ग्यारह सौ जमा पाँच सौ, अठानवे सौ ये आ गया। और उसमें से हमें माइनस करूँगा पैंतालीस हज़ार आठ सौ में से ये फिगर को, तो ये बन के आ जाएगा छत्तीस हज़ार। तो हमारे पास कितना बैलेंस है, ये ओवरड्राफ्ट का बैलेंस आ जाएगा, ये भी कैश बुक का कितना आ गया, छत्तीस हज़ार overdraft credit balance as per cash book. ठीक है जी, तो ये रहा स्टूडेंट्स क्वेश्चन। ठीक है जी, स्टूडेंट्स क्वेश्चन में कोई गड़बड़ नहीं है, बिल्कुल ठीक है। वो बस फिगर एक गलत लिखी गई थी, वो ठीक है, इकतालीस हज़ार ही यहाँ आएगा। ओके, बाकी सारा क्वेश्चन ठीक है, एक बार आप दोबारा देख लीजिए। राइट जी, चलिए ठीक है, इसी के साथ ये क्वेश्चन और ये वीडियो कंक्लूड करता हूँ मैं यहीं पे। ठीक है जी, आई होप कि आपको अच्छी तरह समझ आ रहा है। ठीक है, बाकी क्वेश्चंस करेंगे हम अगली वीडियो में। ओके जी, बाय।